video की स्टार्टिंग में जो देवी शेल्टर होता है उसके बाहर ब्लैक गॉड के सभी आदमी आकर खड़े हो जाते हैं और सभी लोग बातें करने लगते हैं।
ब्लैक गॉड किंग एक डेवलपर हैं जो सौ साल से अधिक पुराना है और यह सबसे अधिक संभावना है कि उसके उत्तराधिकारी उसके समान हैं। हम उसके साथ कैसे लड़ सकते हैं? इसके साथ ही सभी लोग आपस में बात करते हुए कहते हैं कि वीर के लिए एक व्यक्ति को संभालना ही मुश्किल है और यहाँ पर उसी फिटनेस के छः लोग हैं। कुछ लोग आपस में बात करते हुए कहते हैं, अपने दरवाजे पर खुद का शिकार चुराना वास्तव में अपमानजनक है। यहाँ पर वास्तव में जो वीर होता है बहुत बड़ी मुसीबत में होता है। जब सभी लोग इस प्रकार बातें कर रहे होते हैं तो जो वीर होता है वह देवी शेल्टर की प्राचीर के ऊपर से नीचे कूद जाता है। जब वीर अचानक ऊपर से नीचे कूद जाता है तो सभी लोग हैरान हो जाते हैं और वीर नीचे कूदता हुआ सभी से बोलता है कि तुम सभी ऊपर रहो दोस्तों, मैं इन्हें संभाल लूंगा। जैसे ही वीर देवी शेल्टर की प्राचीर से नीचे कूदता है तो ब्लैक गॉड के आदमियों में से एक आदमी बोलता है कि कितना घमंडी है वीर, जो अकेले ही आ गया लड़ने के लिए। तभी ब्लैक गॉड के आदमियों में से एक दूसरा बंदा बोलता है कि क्या वह हमारे नेता से सामना करने से बिल्कुल भी नहीं डरता है। इधर जो वीर का जो ग्रुप होता है उनमें से बंदे बात करते हुए कहते हैं कि वीर अकेला ही क्यों गया। तभी एक बंदा बोलता है कि मुझे लगता है कि वह इसलिए अकेला गया है क्योंकि उसने हार मान ली। तभी वीर के ग्रुप में से कुछ लोग बात करते हुए कहते हैं कि वीर हमेशा से ही बहुत ही ज़्यादा घमंडी रहा है। जब सभी लोग बात कर रहे होते हैं तो इधर आइसलैंड के बीच वीर ब्लैक गॉड से कहता है। वीर मुस्कुराता हुआ ब्लैक गॉड की तरफ देखता हुआ कहता है, ब्लैक गॉड तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई मेरे शेल्टर के ऊपर अटैक करने की? क्या तुम भूल गए पिछली बार हम जब लड़े थे तो, तो उस वक्त मैंने तुम्हें हरा दिया था, इतनी जल्दी कैसे भूल गए तुम उस भयानक चीज को? वीर की बात को सुनकर ब्लैक गॉड वीर से कहता है, युद्ध में हार जीत तो लगी ही रहती है, लेकिन असली विजेता वही होता है जो आखिरी तक हंसता रहता है। फिर ब्लैक गॉड कहता है कि मैं मानता हूं कि आपका युद्ध करने का जो कौशल है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इस बार यह व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, बल्कि मैं तुम्हारे शेल्टर के ऊपर अटैक करने के लिए आया हूँ। यह कहने के बाद में ब्लैक गॉड वीर को धमकाता हुआ कहता है, वीर अगर तुम अपने घुटने टेक लेते हो और अपने आप को आत्मसमर्पण करवा लेते हो तो मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा। अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो मैं तुम्हें मार दूंगा, साथ ही तुम्हारे शेल्टर को खराब मतलब नष्ट कर दूंगा और तुम्हारे सभी लोगों को मार दूंगा। इस तरीके से धमकी देता हुआ ब्लैक गॉड वीर से कहता है। ब्लैक गॉड की बात को सुनकर वीर ब्लैक गॉड से हंसता हुआ कहता है, सच्ची में क्या तुम ऐसा कर सकते हो? तुम्हें भरोसा है तुम ऐसा कर सकते हो? वीर की बात को सुनकर ब्लैक गॉड के पीछे खड़े हुए लोगों में से कुछ बंदे वीर से कहते हैं, सौ से अधिक फिटनेस वाले हमारे पास छः इवोल्वर हैं और साठ से अधिक फिटनेस वाले हमारे पास सैंतीस इवोल्वर हैं। वीर उन सभी बातों को सुनकर ब्लैक गॉड से कहता है, आज का दिन अंतहीन लड़ाई का दिन लगता है।
यह सुनकर ब्लैक गॉड वीर से कहता है, तुम मेरे सामने अपने घुटने टेको और अपनी गलतियों की माफ़ी मांग लो। मेरी शरण में आ जाओ, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा और तुम्हारा जीवन बख्श दूँगा। ब्लैक गॉड की बात को सुनकर वीर ज़ोर ज़ोर से हंसता हुआ कहता है, ब्लैक गॉड आपको जल्दी एहसास होगा कि आपकी किस्मत कितनी ज़्यादा ख़राब है। इतना कहने के बाद में वीर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। वीर को अटैक करता हुआ देखकर ब्लैक गॉड किंग अपने साथियों से कहता है, अटैक करो। इधर देवी शेल्टर की प्राचीर पर खड़े हुए लोग बात करते हुए कहते हैं कि ब्लैक गॉड किंग से दुश्मनी मोल लेना एक पागलपन है। ऐसा लगता है कि वीर का दिमाग खराब हो गया है। कुछ लोग तो यहाँ तक भी कह देते हैं कि जल्दी करो, शेल्टर के गेट को खोल दो और ब्लैक गॉड के सामने अपने घुटने टेक दो। शेल्टर में सभी लोग चिल्लाने लगते हैं कि शेल्टर का दरवाज़ा खोलो, शेल्टर का दरवाज़ा खोलो, शेल्टर का दरवाज़ा खोलो। जब यह सब बातें माही के पास जाती हैं तो माही शेल्टर के अंदर स्थित सभी लोगों से चिल्लाती हुई कहती हैं, जो कोई भी शेल्टर के गेट को खोलने के लिए आधा कदम भी उठाएगा उसे बिना दया के मार दिया जाएगा। और जो लोग गेट ओपन करने के लिए आगे बढ़ रहे थे उनके ऊपर माही की टीम वाले अटैकिंग पोजीशन ले लेते हैं। यह देखकर जो लोग आगे बढ़ रहे थे वह माही के ऊपर चिल्लाते हुए कहते हैं, डिप्टी डिप्टी कमांडर माही, अगर आपको अपनी जान प्यारी नहीं है तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमें हमारी जान बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। उनमें से कुछ लोग तो कहते हैं कि यहाँ सब कुछ ख़त्म हो गया है, यहाँ कुछ भी नहीं बचा है, यहाँ बिल्कुल ख़त्म हो गया है। उन सभी की बातों को सुनकर माही सभी लोगों से कहती है, घबराने की बजाय आप लोगों को ब्लैक गॉड किंग की हार के बाद के परिणामों के बारे में सोचना चाहिए। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है और हम सीधे ही आइस फील्ड के अंदर जहाँ पर वीर की फाइट चल रही होती है वहाँ पर आ जाते हैं। ब्लैक गॉड की टीम मेट्स वाले वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आते हैं, वीर भी उनके ऊपर अटैक करने के लिए जाता है। जैसे ब्लैक गॉड के आदमी वीर के ऊपर अटैक करते हैं तो वीर उन सभी के अटैक को डोज कर जाते हैं। वो सभी हैरान हो जाते हैं कि उसने ये सब कैसे किया, वो वहाँ कैसे गया। वीर जब आगे बढ़ रहा होता है तो एक बंदा वीर के ऊपर अटैक करने के लिए सामने से आता है तो वीर देखता है कि यह मुझे रोकने के लिए आ रहा है, तो वह मुस्कुराता है और फिर वह उसकी तरफ आगे बढ़ जाता है। जो वीर होता है वह उसके हमले से भी बच जाता है और उसे डोज कर लेता है। ब्लैक गॉड के सभी आदमी बिल्कुल हैरान हो गए थे कि इतनी बड़ी भीड़ के बीच में भी वीर बहुत ही आसानी से निकल गया होता है और वह बहुत ही ज़्यादा हैरान भी थे। इसके बाद में वीर उछल कूद करता हुआ आगे बढ़ता है। इधर वीर की स्पीड को देखकर ब्लैक गॉड बिल्कुल हैरान हो गया था और कहता है, नहीं यह असंभव है, केवल कुछ ही दिन तो बीते हैं भी, लेकिन वीर उस समय से अधिक पावरफुल हो गया है जब मैं उससे आखिरी बार लड़ा था। यह सब देखने के बाद में जो ब्लैक गॉड होता है वह अपने साथियों से कहता है कि झुंड बनाकर उसके ऊपर सीधा अटैक करो और उसे आगे मत आने दो। इतना कहने के बावजूद भी जो वीर होता है वह फुल स्पीड के साथ आगे बढ़ रहा होता है और उन सभी के हमलों को लगातार डोज करता रहता है। वीर जब सभी के हमलों को डोज कर रहा होता है तो अपने मन में सोच रहा होता है कि यार मैं एकदम शतरंज के मोहरे की तरह लग रहा हूँ, मैं सभी चीज़ों को लेकर व्यवस्थित रूप से चल रहा हूँ, ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं खुद एक शतरंज का मोहरा हूँ। वीर को लगातार अपने पास आते हुए ब्लैक गॉड चिल्लाते हुए अपने साथियों से कहता है, उसे मार डालो, उसे मार डालो।
जैसे ब्लैक गॉड अपनी टीम को यह इंस्ट्रक्शन देता है कि वीर को मार डालो, इतने में ही सारी टीम वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाती है। तो वीर ज़मीन पर एक पैर मारता है, वह हवा में उछल जाता है। जब ब्लैक गॉड की सारी टीम वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आती है तो यह देखकर माही ज़ोर से चिल्लाती है, वीर! इतने में वह घबराती हुई मनी मन में सोचती हैं, वीर कवच नहीं पहनता है और वह कमजोरियों से भरा हुआ है, वह इतनी शक्तिशाली युद्ध संरचना से कैसे लड़ेगा और उसमें कैसे जीवित रहेगा, यह बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, ऐसा माही मन में सोच रही होती हैं। जब माही डर रही होती हैं तो इधर जो वीर था वह आइस फील्ड के अंदर सोच रहा था अपने मन में कि यार सब कुछ अभी मेरे कंट्रोल में है, अभी मैं जो कुछ चाहूँ वो कर सकता हूँ। वीर फेरी क्वीन की डेविल सोल को बुला लेता है और अपने डोंगजुआन सूत्र को एक्टिव कर लेता है और उन सभी सेनाओं के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। जैसे ही वीर फेरी क्वीन की डेविल सोल को बुलाता है तो वहाँ पर जितने भी अटैक करने के लिए आए हुए बंदे थे वह सभी कछुए से भी धीरे हो जाते हैं। जब सब कुछ धीमा हो जाता है तो वीर उन सभी के बीच में अटैक करता हुआ ब्लैक गॉड की तरफ आगे बढ़ने लगता है और वह एक लय के साथ आगे बढ़ रहा होता है। साथ ही जब वीर आगे बढ़ रहा होता है तो वह स्ट्रेटजी बना रहा था कि वह ब्लैक गॉड को किस तरीके से मारे, क्योंकि वह जानता था कि सेनाओं को पकड़ने से कोई भी मतलब नहीं है, जनरल को पकड़ना ही अनिवार्य होता है, क्योंकि जनरल ही जो सेना को गठित रखता है और उसे पकड़ने के बाद में सेना का गठन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। वीर को लगातार अपने पास आते हुए ब्लैक गॉड अपनी सेना यानी कि जो अपने टीममेट्स है उनसे कहता है, वीर को मार डालो, उसे मेरे पास मत आने दो, उसे मार डालो, चिल्लाता हुआ कहता है। जब ब्लैक गॉड ऐसा कहता है तो ब्लैक गॉड के आदमी वीर के ऊपर अटैक करने के लिए जाते हैं, लेकिन जो वीर था वह उन सभी की तलवारों के ऊपर कदम रखता है और ज़ोर से एक छलांग मारता है और वह छलांग बहुत ही अजीब तरीके से होती है। वह लगातार बहुत ही लंबी छलांगें मारता हुआ आगे बढ़ जाता है। यह देखकर सब लोग हैरान हो जाते हैं। इधर वीर जो होता है वह लगातार ब्लैक गॉड के पास आता रहता है और सभी टीममेट्स का मुंह खुला खुला रह जाता है। जब वीर ब्लैक गॉड के पास पहुंच जाता है तो ब्लैक गॉड चिल्लाता हुआ वीर से कहता है, आ जाओ और मेरे पास आकर मर जाओ। और वह अटैक करने के लिए वीर के ऊपर अपनी तलवार को लहराने लगता है। जैसे ही ब्लैक गॉड अपनी तलवार को लहराता है तो वीर के चेहरे पर एक कट लग जाता है। वीर अपने हाथ को तलवार की तरह और चाकू की तरह यूज लेता है और वह सीधे ही ब्लैक गॉड की गर्दन के ऊपर अटैक कर देता है और जो ब्लैक गॉड होता है उसकी गर्दन कटकर दूर उछल जाती है, यानी आसमान में उड़ जाती है। जब ब्लैक गॉड की गर्दन आसमान में उड़ रही होती है तो उसकी आंखें चौड़ी हो जाती है और उसे विश्वास नहीं हो पाता है क्या यह जो गर्दन उड़ रही है क्या मेरी है। इस तरीके से वह अपने मुंह से बाकी निकालता है। और इसके बाद में जो वीर होता है अपने हाथ को उसी तरीके से रहता है और जो ब्लैक गॉड का जो धड़ होता है वह अपने उस पालतू जानवर के साथ ही नीचे गिरने रखता है। और जो वह वह एलियन होता है जो उसका डेविल सोल वाला एलियन, वह भी आगे आकर नीचे गिर जाता है। जो ब्लैक गॉड के साथी थे वह ब्लैक गॉड की गर्दन को उसके शरीर से अलग होता हुआ देखकर बिल्कुल ही हैरान हो जाते हैं और उनको कुछ भी समझ में नहीं आता। तो किसी के मतलब इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। अगर आपको video पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें।